Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आप सभी फ्रेंड बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो। प्रॉब्लम दोस्तों क्या है कि जब भी आप अपने मोबाइल के नोटिफिकेशन पैनल को स्क्रॉल डाउन करते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है, USB connector connected disconnected, इस तरह की दोस्तों आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। अगर दोस्तों आपके डिवाइस में इस तरह से प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को दो ऐसे परमानेंटली सोल्यूशन बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आपकी ये प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगी। तो वीडियो दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को आप सभी ने बिना स्किप किए शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखना है। आपके पास दोस्तों सैमसंग का कोई भी डिवाइस हो, आपने अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद दोस्तों पहले नंबर का जो सोल्यूशन है, इसके लिए दोस्तों आपने नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना है। नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी ऐप्स। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपके डिवाइस के जितने भी एप्लीकेशन होते हैं वो सब दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब ध्यान से दोस्तों जो सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ सेम इस तरह से आपने करनी है। यहाँ पर दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिली है, छोटे छोटे आपको अक्षर देखने को मिल रही है योर ऐप्स। यहाँ पर साइड में दोस्तों आपको तीन चार लाइन देखने को मिल रही है। इस लाइन्स पर दोस्तों आपने क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिल रही है शो सिस्टम ऐप्स। इस वाले ऑप्शन को आपने अनेबल कर देना और ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों ऊपर आपको सर्च में आपने यहाँ पर सर्च करना है USB. इस तरह से सर्च करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं USB सेटिंग्स नाम से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रही है, ऐप देखने को मिल रही है। इस पर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने जो ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपने नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रही है स्टोरेज। इस वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने इसका क्लियर कैच और क्लियर डाटा दोस्तों आपने दोनों कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपने एक और सेटिंग आपने अपने डिवाइस में करनी है। इसके लिए आपने यहाँ से बैक हो जाना है। बैक हो जाने के बाद सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी अबाउट फोन। इस वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है और सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन की आपको ऑप्शन देखने को मिल रही है, इस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल का जो बुलेट नंबर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर आपने दोस्तों छह से सात बार प्रेस करना है। यहाँ पर भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम होती है कि यहाँ पर दोस्तों बुलेट नंबर पर आप क्लिक नहीं कर पाते हो। यहाँ पर दोस्तों आपने क्लिक करते रहना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी पैटर्न पासवर्ड है वो आपने दे देना है। इसके बाद सबसे लास्ट में आपको एक हिडन सेटिंग देखने को मिलेगी डेवलपर ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने बहुत सारी सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी। सबसे पहले दोस्तों आपने यहाँ पर चेक करना है, अगर USB डबिंग आपका ऑन है तो दोस्तों इसने इसको आपने क्या करना, ऑफ कर देना। अगर बाई चांस ऑन हो जाता है तो इसको आपने ऑफ कर देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करते जाना है। जो सेटिंग दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ सेम इसी तरह से आपने अपने मोबाइल में करनी है। तो यहाँ पर डिफॉल्ट USB कन्फर्मेशन की आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रही है, इस पर आपने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों USB में आपने चेक करना है कि आपने दोस्तों ट्रांसफरिंग फाइल्स में सिलेक्ट किया हुआ है, अगर दोस्तों USB में सिलेक्ट हुआ हुआ है या दोस्तों आपकी जो इमेजेस होती है उसमें दोस्तों अगर सिलेक्ट हुआ हुआ है तो यहाँ पर दोस्तों आपने इन सबको छोड़कर यहाँ पर दोस्तों चार्जिंग फोन ओनली पर सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि जब आप चार्जिंग लगाते हो तब भी दोस्तों आपको इस तरह की मतलब कि कनेक्टर Disconnected connected, इस तरह से दोस्तों आपको प्रॉब्लम ऊपर शो होती है। तो यहाँ पर चार्जिंग फ़ोन ओनली पर सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपने अपने नोटिफिकेशन पैनल में जाकर चेक करना है कि यहाँ पर दोस्तों जो आपको नोटिफिकेशन आया हुआ था वो दोस्तों यहाँ से गायब हो चुका है। अगर दोस्तों आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है। तो I hope दोस्तों वीडियो आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना।